Hello everyone, welcome back to my channel plus study IQ. दोस्तों आज का अपना टॉपिक है Leishman stain. आज इस वीडियो में दोस्तों Leishman stain क्या होता है, यानी उसका Introduction, Principle and Procedure को एक सिंपल लैंग्वेज में देखेंगे दोस्तों। तो चलो स्टार्ट करते हैं Leishman stain के इंट्रोडक्शन से, यानी introduction of Leishman stain. Leishman stain क्या होता है? Leishman stain is a polychromatic stain. क्या है दोस्तों, जो Leishman stain है एक पॉलीक्रोमेटिक स्टेन है, यानी ये सभी प्रकार के क्रोमेटिन को स्टेन करने वाली एक स्पेशल स्टेन है। And a stain of Romanowsky groups stain, यानी रोमानोवस्की ग्रुप्स स्टेन ऐसी स्टेन होती हैं दोस्तों जो सेल्स को डिफ्रेंशिएट करने के लिए यूज की जाती हैं। ऐसी स्टेन को रोमानोवस्की स्टेन कहते हैं, यानी ये सेल्स को डिफ्रेंशिएट करने के लिए यूज की जाती हैं। यहाँ पे Leishman stain mostly use a DLC और cells morphology and parasitic studies के लिए मोस्ट यूज की जाती हैं दोस्तों। क्या सबसे पहले डिफरेंशियल ल्यूकोसाइट काउंट के लिए और सेल्स की मॉर्फोलॉजी को पता करने के लिए और पैरासाइटिक स्टडीज करने के लिए ये मोस्टली स्टेन यूज की जाती है दोस्तों। और यहाँ पे ये तो हो गया इंट्रोडक्शन, साथ ही देखते हैं इसका Principle of Leishman stain. तो इसका Principle किस बेस पे होता है दोस्तों, तो Methylene blue और Eosin, इसमें टू टाइप्स की डाई यूज की जाती है दोस्तों। जो Methylene blue एक बेसिक नेचर की डाई होती है and stain acidic nature material, यानी Methylene blue एक बेसिक नेचर की डाई होती है जो स्टेन करती है एसिडिक नेचर के मटेरियल्स को, यानी न्यूक्लियस को दोस्तों ये स्टेन करती है। न्यूक्लियस कैसा नेचर का रहता है, एसिडिक नेचर का रहता है, और ये Methylene blue एक बेसिक नेचर की डाई है तो ये न्यूक्लियस को स्टेन करती है। वहीं अगर Eosin की बात करें, Eosin एक एसिडिक नेचर की डाई है। कैसी डाई है दोस्तों, एक एसिडिक नेचर की डाई है और स्टेन करती है किसको, बेसिक नेचर मटेरियल को, यानी बेसिक, बेसिक नेचर के मटेरियल्स को ये स्टेन करेंगी। जैसे साइटोप्लाज्म क्या है, एक बेसिक नेचर का एक मटेरियल है, तो ये Eosin किसको स्टेन करेगी दोस्तों, साइटोप्लाज्म को स्टेन करती है। साथ ही आरबीसी और ग्रेन्यूल्स को भी ये स्टेन करती है। तो यहाँ पर जो Methylene blue एक बेसिक नेचर की डाई हो गई जो किसको एसिडिक नेचर वाले मटेरियल यानी न्यूक्लियस को स्टेन करेगी, और कलर कैसा देगी दोस्तों, blue colour and purple colour, यहाँ पे ये Methylene blue देगा। और वहीं Eosin कैसा एसिडिक नेचर की डाई है और स्टेन किसको करेगी, बेसिक नेचर मटेरियल यानी साइटोप्लाज्म, आरबीसी, ग्रेन्यूल्स आदि को ये स्टेन करती है। तो ये कैसा कलर देती है दोस्तों? पिंक एंड रेड कलर ये से स्टेन करती है ये डाई यूसिन। तो ये तो हो गया Principle of Leishman stain. इसमें दो डाई होती हैं, एक बेसिक डाई रहती है और एक एसिडिक डाई रहती है। Basic dye basic dye acidic nature के मटेरियल को स्टेन करेगी और एसिडिक डाई यहाँ पे बेसिक नेचर के मटेरियल्स को यहाँ पे स्टेन करेगी। तो ये तो हो गया Principle. साथ ही अब देखते हैं दोस्तों कंपोजिशन ऑफ लीशमैन डाई, यानी जो लीशमैन डाई यूज की जाती है वो किस किस से मिलकर बनी होती है। तो सबसे पहले मिलकर बनी होती है दोस्तों Methylene blue. और Methylene blue कैसी स्टेन है? स्टेन न्यूक्लियस को स्टेन करती है, साथ ही न्यूक्लियस में क्या डीएनए आरएनए को स्पेशल ये स्टेन करती है दोस्तों। वहीं यूसिन अजार सेकंड कंपोजिशन ये किससे मिलकर बना होता है? फर्स्ट इसमें रहता है Methylene blue, सेकंड रहता है यूसिन अजार और थर्ड ये किसमें मेथेनॉल एल्कोहल से ये मिलकर बना होता है। तो इन सबकी प्रॉपर्टी रहती है, यानी Methylene blue stain nucleus stain करती है, वहीं यूसिन अजार किसको स्टेन करती है? साइटोप्लाज्मिक मटेरियल को स्टेन करती है। और मेथनॉल एल्कोहल क्या करता है इसमें? Fix cell to slide, slide पर सेल्स को फिक्स करने का मेन काम करता है। तो ये तो हो गया कंपोजिशन ऑफ लीशमैन डाई। इसमें Methylene blue, यूसिन अजार और मेथनॉल एल्कोहल से ये लीशमैन स्टेन डाई बनी होती है। अब नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों यहाँ पे which buffer use in Leishman stain, कौन सा बफर यूज किया जाता है लीशमैन स्टेन में? तो दोस्तों यहाँ पे मोस्टली फॉस्फेट buffer use किया जाता है लीशमैन स्टेन में, और इसमें दो बफर यूज किए जाते हैं। सबसे पहले यूज किया जाता है 6.8 पीएच वाला बफर और 7.2 पीएच वाला बफर। दो यहाँ पे पीएच वाले बफर यूज किए जाते हैं। 6.8 पीएच बफर क्या करता है, मोस्टली ये सेल्स की मॉर्फोलॉजी के लिए यूज किया जाता था 6.8 पीएच वाला बफर, और यहाँ पे 7.2 पीएच वाले बफर यहाँ पे किसके लिए यूज किया जाता है, तो पैरासाइटिक स्टडी के लिए यहाँ पे 7.2 पीएच वाला बफर यूज किया जाता है। तो यहाँ पे मोस्टली फॉस्फेट बफर यूज किया जाता है, और जिसका 6.8 पीएच वाला बफर यहाँ पे सेल की मॉर्फोलॉजी के लिए और 7.2 पीएच वाला बफर यहाँ पे पैरासाइटिक स्टडी के लिए दोस्तों यूज किया जाता है। यहाँ पे अब देखते हैं लास्ट यहाँ पे Procedure of Leishman stain. तो लीशमैन स्टेन का Procedure देखते हैं। सबसे पहले आपको prepare tongue swab, blood smear, use capillaries blood and anticoagulate EDTA blood. तो आपको सबसे पहले प्रिपेयर करना होगा दोस्तों टंग सेप्ट, यहाँ पे ब्लड स्मीयर आपको प्रिपेयर करना होगा, और ब्लड यहाँ पे स्पेसिमेन क्या रहेगा आपका capillaries blood and anticoagulate blood यहाँ पे यूज करना होगा ईडीटीए वाला। तो यहाँ पे आपने यहाँ पे टंग से स्मीयर यहाँ पे प्रिपेयर कर लिया। नेक्स्ट स्टेप आपका रहेगा is pour the pour the Leishman stain and wait two minute. आपको स्लाइड पर लीशमान स्टेन को पोर करना पड़ेगा और वेट करना होगा आपको टू मिनट का। टू मिनट के वेट के बाद यहाँ पे आपको add the buffer double amount and wait for eight minute. यहाँ पे जो लीशमान डाई आपने पोर की थी उसके डबल अमाउंट में आपको यहाँ पे ऐड करना होगा, कौन सा बफर ऐड करना होगा डबल अमाउंट में, और आपको रुकना होगा, वेट करना होगा एट मिनट का। यहाँ पे टू मिनट के लिए यहाँ पे लीशमैन स्टेन डाला और एट मिनट के लिए आपने बफर इसमें ऐड करा। फिर एट मिनट के वेट के बाद दोस्तों ये अब यहाँ पे एक और मेन यहाँ पे है दोस्तों, यहाँ पे ये बफर क्यों यूज किया जाता है, बफर क्यों यूज किया जाता है लीशमैन स्टेन में? तो जो लीशमैन स्टेन होता है कैसा होता है दोस्तों, नॉन आयोनाइज्ड होता है। कैसा होता है? नॉन आयोनाइज्ड रहता है और इसको आयोनाइज्ड करने के लिए यहाँ पे बफर यूज किया जाता है। आयोनाइज्ड करने के लिए दोस्तों यहाँ पे इसमें बफर यूज किया जाता है, यानी कोई भी स्टेन नॉन आयोनाइज्ड होती है, नॉन आयोनाइज्ड स्टेन जो स्मीयर को स्टेन नहीं कर सकती, इसको आयोनाइज्ड करने के लिए यहाँ पे बफर यूज किया जाता है। तो 6.8 पीएच का यहाँ पे फॉस्फेट बफर यूज करते हैं और जो सेल्स की मॉर्फोलॉजी के लिए वहीं 7.2 पीएच वाला यहाँ पे यूज किया जाता है बफर। किसके लिए? पैरासाइटिक स्टडी के लिए दो यहाँ पे बफर यूज किए जाते हैं। जब आपको सेल की मॉर्फोलॉजी के लिए यूज करना होगा तो 6.8 वाला करना है, वहीं अगर पैरासाइटिक स्टडी के लिए आपको करना है तो वो उसका पीएच कितना होना चाहिए, 7.2 पीएच वाला बफर यूज करना है। तो यहाँ पे बफर क्यों यूज करते हैं दोस्तों, इसको नॉन आयोनाइज्ड से आयोनाइज्ड करने के लिए यहाँ पे बफर यूज करते हैं। तो add the buffer double amount and wait for eight minute के बाद आपको फिर wash the slide running tap water, आपको फिर वॉश करना होगी रनिंग टैप वाटर में यहाँ पे स्लाइड को अपोजिट साइड से करना होगी गॉस पीस की हेल्प से। तो ये पूरी यहाँ पे Procedure है लीशमान स्टेन की। टू मिनट के लिए यहाँ पे आपको लीशमान स्टेन करना होगा, पॉर करना होगा और टू मिनट के बाद यहाँ पे फिर एट मिनट के लिए यहाँ पे टू मिनट बाद यहाँ पे बफर को ऐड करना होगा। कितने मिनट के लिए, तो एट, एट मिनट के लिए। तो यहाँ पे ये टेन मिनट का पूरा Procedure है दोस्तों और इसके बाद आपको वॉश करके स्लाइड को ड्राई करना है। और फिर यहाँ पे ये जो न्यूक्लियाई पर्पल कलर का यहाँ पे माइक्रोस्कोपी करना है ड्राई करने के बाद, तो जो न्यूक्लियस कैसा शो करेगा दोस्तों, पर्पल कलर का शो करेगा। वहीं साइटोप्लाज्म में जो कलर देगा। वहाँ पे erythrocyte, neutrophils, lymphocyte, lymphocytes, monocytes और बेसोफिल्स, ये सारे क्या इनके कलर अलग अलग हो गए। जैसे इरिथ्रोसाइट का डीप पिंक रहेगा, वहीं न्यूट्रोफिल्स का ऑरेंज पिंक रहेगा और लिम्फोसाइट का यहाँ पे blue some small deep blue और मोनोसाइट्स में यहाँ पे ग्रे ब्लू और बेसोफिल्स में यहाँ पे ब्लू कलर रहेगा। वहीं ग्रेन्युअल्स में भी इसका न्यूट्रोफिल्स का ग्रेन्युअल्स कैसा होगा, फाइन पर्पल होगा। यूसोफिन इस्नोफिल का यहाँ पे रेड ऑरेंज रहेगा ग्रेन्युअल्स और बेसोफिल्स का यहाँ पे पर्पल ब्लैक रहेगा और मोनोसाइट्स का यहाँ पे फाइन रेडिश रहेगा। वहीं प्लेटलेट कैसा रहेगा दोस्तों, पर्पल कलर का यहाँ पे स्टेन रहेगा। तो यहाँ पे न्यूक्लियर स्टेन और साइटोप्लाज्मिक स्टेन जो भी स्टेन करेगा Leishman stain दोस्तों, तो ये सारा ये सारा यहाँ पे Procedure एंड इसका result हो गया दोस्तों। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. Please like, share and subscribe my channel. Thank you so much.